Canada के Brampton में मंदिर पर Khalistani हमले ने हिंदुओं को एकजुट कर दिया है। 3 नवंबर को हमले के बाद 4 नवंबर की शाम को Brampton में हिंदू सभा मंदिर के बाहर भारी भीड़ जमा हुई। प्रदर्शन रैली में शामिल लोगों के हाथों में तिरंगा था। वंदे मातरम और जय श्री राम के नारे लगाते हुए भीड़ ने मंदिर और हिंदुओं के साथ एकजुटता दिखाई। भारत ने Khalistani झंडे लेकर आए प्रदर्शनकारियों द्वारा Hindu Mandir में लोगों के साथ की गई हिंसा पर सख्त रुख अपनाया है। पीएम मोदी ने भी इस हमले की कड़ी निंदा की। वहीं विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी घटना पर चिंता जताई और उन्हें खूब सुनाया। दरअसल Brampton में कल हिंदू सभा मंदिर के बाहर जुटी भीड़ ने Justin Trudeau सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। प्रदर्शन में लोगों ने कहा कि हम बस यही मांग कर रहे हैं कि हमें न्याय मिले, कानून के शासन का पालन किया जाए और अपराधियों पर कानून के शासन के तहत मुकदमा चलाया जाए।
यहाँ पे हिंदू सभा मंदिर में सभी लोग इकट्ठा हुए हैं। जो कल ये घटना हुई, खालिस्तान के जो लोग थे उन्होंने अटैक किया मंदिर के डिवोटीज पे और यहाँ आके जो लोग मंदिर में आना चाहते थे डिसरप्ट किया जो मंदिर की रेगुलर फंक्शनिंग थी। तो ये बड़ी ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और ये घटनाएं जो हैं Canada में वो लगातार बढ़ रही हैं और हिंदू कम्युनिटी में बड़ी बेचैनी है और असुरक्षा की जो भावना है वो पाई जा रही है, क्योंकि जो अथॉरिटीज़ हैं वो हिंदू कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करने में और जो सोशल सिक्योरिटी है उसका आश्वासन देने में पूरी तरह से असफल रही हैं। और हिंदू जो हैं वो अपने आप को सेकंड क्लास सिटीजन फील कर रहा है कि इस कंट्री में हमको एक अलग तरह का ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, एक सेक्शन है उसको अलग तरह का ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। उसका कारण कहीं ना कहीं हिंदुओं का वोकल ना होना या एक पॉलिटिकल फोर्स ना होना वो भी हो सकता है। बट अब ये लगता है कि हिंदू अब नहीं जागेगा तो कभी नहीं जागेगा। जैसे कि यहाँ बड़ी भारी संख्या में लोग जो हैं वो आज इकट्ठा हुए हैं, जो इस बात का प्रूफ है कि एनफ is enough, अब हम और बर्दाश्त नहीं करेंगे। बट कैनेडियन अथॉरिटीज को चाहिए कि जो लोगों का ये विश्वास जो Canada की अथॉरिटीज में से गुम हो रहा है उसको बहाल करने की जरूरत है।
पॉलिटिक्स के ऊपर उठ के Canada को एक बेहतर जो कंट्री था उसको दोबारा रिस्टोर करने की तरफ बढ़ना चाहिए।
आज यहाँ पर एक चीज तो साफ हो गई है कि Canada हमारी जान है और हिंदुस्तान में हमारी जान बसती है। हिंदू कैनेडियंस Canada के बहुत लॉयल हैं और हिंदू कैनेडियंस के साथ जो भी Canada में हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा। ये समय आ गया है कि सब पॉलिटिशियंस यहाँ पे इस बात को जान लें कि हिंदू कैनेडियंस के साथ जो भी हो रहा है वो गलत है और आज जो कुछ भी हुआ है वो सब उन सब की वजह से हुआ है, क्योंकि जिन्होंने हिंदू कैनेडियंस को कभी समझा नहीं, समझने की कोशिश नहीं की, उन्हें दरकिनार कर दिया। आज सब जागे हैं और जैसा कि अभी यहाँ सब लोग बोल रहे थे, ये शुरुआत है, इसको एक इंसिडेंस ना समझें। जो भी हुआ उसने जगाया है, झंझोर दिया है हर हिंदू को यहाँ पे। और हम चाहते हैं कि Canada हिंदुओं को अच्छे से ट्रीट करे, क्योंकि Canada के लिए हिंदूज बहुत ज़रूरी हैं। हिंदू वो लॉयल रियल कैनेडियंस हैं जो Canada का भी भला चाहते हैं और जहां से आए हैं हिंदुस्तान उसका भी भला चाहते हैं और चाहते हैं कि हिंदुस्तान और Canada के रिश्ते मजबूत हों। और जो भी ये लोग हैं जो ये सब नहीं चाहते, हम सिर्फ उनके खिलाफ हैं, क्योंकि वो सिर्फ हिंदुस्तान या हिंदुओं के खिलाफ नहीं है, वो Canada के खिलाफ हैं और वो Canada के लिए गलत कर रहे हैं, Canada का नुकसान कर रहे हैं। तो हिंदू कैनेडियंस हमेशा Canada के साथ हैं, हमेशा रहेंगे और काम करते रहेंगे।
We are deeply hurt as Hindu community what has happened here yesterday, and we have come here in support of Hindu community. Hindu community has contributed so much to Canada, and we are progressive. We add so much economical value. We follow law and order wherever we go, be it Canada, be it anywhere. And it is shocking to see the reaction of politicians, reaction of police, how they have treated us. It's a two-tier policing that we have seen. You would have seen videos all around circling, and we have come here in support. All we are asking is justice to be served, law, rule of law to be followed, and perpetrators should be challenged, should be tried in rule of law.
आपको बता दें कि Brampton में भारतीय वाणिज्य दूतावास के अधिकारियों की मंदिर यात्रा के दौरान हिंसक झड़पों के एक दिन बाद ये हमला हुआ। पीएम मोदी ने भी इसे जानबूझकर किया गया हमला और राजनयिकों को डराने का कायरतापूर्ण प्रयास करार दिया। मोदी ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा, मैं कनाडा में Hindu Mandir पर जानबूझकर किए गए हमले की कड़ी निंदा करता हूं। हमारे राजनयिकों को डराने के कायरतापूर्ण प्रयास भी उतने ही भयावह हैं। हिंसा के ऐसे कृत्य भारत के संकल्प को कभी कमजोर नहीं करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि कनाडा सरकार न्याय सुनिश्चित करेगी और कानून का शासन बनाए रखेगी। वहीं विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी एक बातचीत में कहा कि कनाडा में कल Hindu Mandir में जो कुछ हुआ वो निश्चित रूप से बेहद चिंताजनक है। आपको हमारे आधिकारिक प्रवक्ता का बयान और कल हमारे प्रधानमंत्री द्वारा व्यक्त की गई चिंता भी देखनी चाहिए थी। इससे आपको पता चल जाएगा कि हम इस घटना के बारे में कितनी गहरी भावना रखते हैं। वहीं Canada के एक पूर्व मंत्री ने प्रधानमंत्री Justin Trudeau को सामाजिक और राजनीतिक रूप से मूर्ख व्यक्ति करार दिया। उन्होंने कहा कि ट्रूडो कभी समझ ही नहीं पाए कि ज्यादातर सिख धर्म निरपेक्ष हैं और वो खालिस्तान से कोई सरोकार नहीं रखना चाहते। फिलहाल Canada के हिंदुओं में एकजुटता देखने को मिली। खालिस्तान मुर्दाबाद और वंदे मातरम के नारों से पूरा Canada आज गूंज रहा है। तो आप इस वीडियो पर क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट कर बताइए। साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहिए Headlines India के साथ।